नमस्कार साथियों, GS ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों, जैसा कि आप जानते हो कि हम प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए हिंदी को पढ़ रहे हैं। इसी क्रम में हमने पहली वीडियो देखी थी जिसमें भाषा की सामान्य समझ पर हमने चर्चा की थी, जिसमें बताया था कि भाषा क्या होती है, कितने प्रकार की होती है और इसको सीखने का क्रम क्या है, क्या भाषा की विशेषताएं हैं। ये सब हमने पहली वीडियो में जान चुके हैं। और दूसरी जो वीडियो थी उसमें हमने टॉपिक स्टार्ट किया था अलंकार वाला। तो उस वीडियो में हमने अलंकार को बहुत ही गहराई से समझा था। वो केवल एक अलंकार पढ़ा था, अनुप्रास अलंकार। ठीक है, अब इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं, आगे के अलंकारों पर चर्चा करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक ब्रीफ जानकारी दे दूं कि अलंकार काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व, अर्थात जिनसे काव्य में सुंदरता आती है, वो तत्व क्या कहलाते हैं? अलंकार कहलाते हैं। इसके और डिटेल में पढ़ने के लिए अगली वीडियो, जो पहली वीडियो हो चुकी है, उसको देख लेना। इसका लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, तीन भेद पढ़े थे, शब्द अलंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। शब्द अलंकार के छह भेद हैं। अर्थालंकार के भेद ज्ञात नहीं हैं, लेकिन अलग-अलग जो कवि हुए हैं उन्होंने अलग-अलग संख्या इनकी बताई है। उन्हीं में एक प्रसिद्ध कवि आते हैं अपने केशवदास, इन्होंने अर्थालंकार की संख्या पैंतीस बताई है। उभयालंकार में हम संसृष्टि और संकर दो अलंकार पढ़ेंगे। अनुप्रास अलंकार, जहाँ व्यंजन वर्ण की आवृत्ति होती है। ठीक है, अनुप्रास अलंकार के पांच उपभेद थे, छेकानुप्रास, वृत्तानुप्रास, लाटानुप्रास, अन्त्यानुप्रास और श्रुत्यानुप्रास। ठीक है, छेकानुप्रास में किसी बड़े या बड़े समूह की एक बार आवृत्ति होती है और वृत्तानुप्रास में एक से अधिक बार होती है। लाटानुप्रास में शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति होती है। अन्त्यानुप्रास में अंत में यानी तुकबंदी होती है और श्रुत्यानुप्रास में एक ही स्थान से बोले जाने वाले वर्णों की आवृत्ति होती है। ये सब हम बहुत ही गहराई से चर्चा कर चुके हैं इससे पहले वाली वीडियो में। यदि आपने ये वीडियो नहीं देखी है तो देख लें, बहुत ही गहराई में हमने एक एक अलंकार को बहुत से उदाहरणों के साथ उसके अर्थ के साथ समझा है। अब आगे जो हमारा आज का अलंकार है वो है यमक अलंकार। तो चलिए बात करते हैं यमक अलंकार से। यमक अलंकार की परिभाषा होती है कि जहां एक शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति बार-बार होती है तथा प्रत्येक बार उसका अर्थ भिन्न होता है। इस बात को याद रखना। देखिए, शब्द की और वाक्य खंड की आवृत्ति तो किसमें हुई थी? लाटानुप्रास में भी हुई थी। उसमें भी तो यही परिभाषा थी कि शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति।
लेकिन वहाँ पर क्या था, उसका अर्थ समान था और यहाँ पर क्या है, उसका अर्थ भिन्न होना चाहिए। तो दोनों में यही अंतर है। तो आप कंफ्यूज बिल्कुल ना हो कि लाटानुप्रास है या यमक अलंकार है, क्योंकि लाटानुप्रास में अर्थ वही रहेगा, यदि चाहे वो शब्द की आवृत्ति हो या वाक्य खंड की आवृत्ति हो, लेकिन यमक अलंकार में उसका अर्थ अलग-अलग होगा। देखिए उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण से समझने से पहले मैं आपको बता दूं कि यमक अलंकार भी दो प्रकार का होता है, एक पदावृत्ति यमक अलंकार, दूसरा भागावृत्ति यमक अलंकार। पदावृत्ति से मतलब है पद की आवृत्ति और भागावृत्ति से तात्पर्य है भाग की आवृत्ति। इसलिए देखिए मैंने परिभाषा में दोनों शब्द लिए हैं। यदि एक शब्द की आवृत्ति हो रही है, केवल एक शब्द की, तो वो पदावृत्ति यमक अलंकार है। और यदि पूरे वाक्य खंड की आवृत्ति हो रही है, यानी एक भाग की आवृत्ति हो रही है, वाक्य के एक भाग की, तो वो कौन सा है, भागावृत्ति है। ठीक है, उदाहरण से समझते हैं, मैंने उदाहरण दोनों के लिए हैं। देखिए, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, या खाए बोराए जग वा पाए बोराए। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक शब्द की आवृत्ति हुई है, वो शब्द है कनक, क्योंकि कनक शब्द यहाँ पर दो बार आया है और दो बार आने का अर्थ है कि शब्द की आवृत्ति हुई है। लेकिन हमने क्या देखा कि शब्द की आवृत्ति तो हो, लेकिन उसका अर्थ भिन्न होना चाहिए। तो हम यह देखते हैं कि अर्थ भिन्न है या नहीं है। तो देखिए यहाँ पर जो पहला कनक है, इसका तो अर्थ होता है क्या, सोना। ये कौन सा सोना है? ये आपके सोना बाबू वाला सोना नहीं है और ये स्लीप वाला सोना भी नहीं है, ये सोना है स्वर्ण, ठीक है, गोल्ड। और दूसरा जो कनक है, इसका अर्थ होता है धतूरा, जो कि एक फल होता है। तो यहाँ पर शब्द की आवृत्ति हुई है और उसका अर्थ भी अलग-अलग है, इसलिए कौन सा है, यमक अलंकार है। मैं इसको समझाता हूँ कैसे। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो सोना यानी धात, जो धातु है सोना स्वर्ण, वो धतूरा जो फल है उससे सौ गुनी अधिक महत्व की होती है, क्योंकि आप जानते हो कि फल तो मिल जाएगा, सस्ता मिल जाएगा, लेकिन इतने जो सोना है, गोल्ड है, उसकी कीमत बहुत अधिक होती है, तो सौ गुना अधिक महत्व रखती है। मादकता अधिक है, मादकता का अर्थ होता है चमक। चमक किस में होगी, धातु में होगी या धतूरे में होगी? तो हम जानते हैं कि चमक धातु में होगी, सोने में होगी, यानी गोल्ड में होगी। तो मादकता अधिक है, मादकता यानी चमक अधिक रहती है। या खाए बोराए जग वा पाए बोराए। लेकिन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि यदि कोई व्यक्ति धतूरे को खा ले या खाए, यानी धतूरे को खा ले, तो क्या हो जाता है, बोराए का अर्थ होता है थोड़ा पागल हो जाना या थोड़ा जैसे कहते हैं ना दिमाग खराब हो जाना, इस इस प्रकार की कोई कंडीशन बन जाती है। यदि कोई व्यक्ति धतूरे को खा ले तो पागल हो जाता है। वाह पाए बोराए, और यहाँ पर क्या बोला जाए, वाह पाए यानी वाह क्या, सोने को पाले। स्वर्ण जो है यदि उसे स्वर्ण मिल जाए किसी व्यक्ति को बहुत अधिक मात्रा में, तो उसे प्राप्त कर कर भी वो क्या हो जाता है, पागल सा हो जाता है। तो ये स्थिति बनती है। हमें किससे मतलब है, शब्द की आवृत्ति होना चाहिए, अर्थ अलग-अलग होना चाहिए, तो कौन सा होगा, यमक अलंकार होगा। ठीक है, और दूसरा बात, ये कौन सा पदावृत्ति यमक अलंकार है। पदावृत्ति क्यों है? क्योंकि यहाँ पर केवल एक शब्द की आवृत्ति हुई है, वाक्य खंड की आवृत्ति नहीं है। अगला देखें, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहन वारी, ऊंचे घोर मंदिर के अंदर रहती हैं, तीन वेर खाती तेवे तीन वेर खाती हैं। देखिए यहाँ पर पूरे वाक्य खंड की आवृत्ति हो रही है। आप देख पा रहे होंगे कि पूरा जो एक वाक्य है उसके एक भाग की आवृत्ति हो रही है। यहाँ पर भी देखिए, कंदमूल भोग करें, कंदमूल भोग करें, बिजन डुलाती थी वे बिजन डुलाती हैं, मतलब पूरे वाक्य खंड की आवृत्ति है। तो इस आधार पर कौन सा हुआ, भागावृत्ति हुआ। लेकिन एक कंडीशन और है कि उसका अर्थ भिन्न होना चाहिए। तो मैं समझाऊंगा कि अर्थ भिन्न है, इसलिए तो ये यमक अलंकार है। और यमक में भी कौन सा है, भागावृत्ति यमक अलंकार है, क्योंकि पूरे वाक्य खंड की आवृत्ति है। अब समझिए, पहले मैं आपको ये बता दूं ये प्रसंग है कहाँ का। तो ये प्रसंग है कि जब आपने सुना होगा कि शिवाजी के जो पिताजी थे शाहजी भोंसले, उनको औरंगजेब ने बंदी बना लिया था। ठीक है, उसके बाद शिवाजी उनको छुड़ाने जाते हैं, तो शिवाजी को भी धोखे से एक संधि करने बुलाते हैं धोखे से, और उनको भी बंदी बना लिया जाता है। तो इस डर से क्या हुआ, जो उनके महल की रानी थी शिवाजी के घर से, वो इस डर से कि कहीं जो औरंगजेब है वो उनके महल पर आक्रमण ना कर दे और उनको भी बंदी ना बना ले, तो इस डर से वो जंगल में चली जाती हैं। फिर क्या होता है, जब जंगल में चली जाती हैं तो उसका, उसके बारे में यहाँ पर अब बताया जा रहा है कि ऊंचे घोर, पहला तो क्या है, ऊंचा यानी बहुत ऊंचा, यानी किले पर स्थित। आपको पता है कि महल कहाँ पर थे, किलेबंदी हो रही थी, बहुत ऊंचाई पर महल हुआ करते थे। ऊंचे, घोर का मतलब है यहाँ पर बड़ा, ठीक है। मंदिर का अर्थ मैंने अनुप्रास अलंकार में भी आपको बताया था, महल। अंदर रहन वारी ऊंचे, यहाँ पर जो ऊंचे हैं उसका अर्थ क्या है, उसका अर्थ भी है बहुत ऊंचाई पर। लेकिन जो घोर है उसका अर्थ अलग है, उसका अर्थ है घोर यानी घना, काला, अंधेरा। घोर कौन सा, अंधेरा। जैसे हम बोलते हैं ना घोर घटा छा रही है, यानी काली घटा, अंधेरी घटा। मंदिर, यहाँ पर जो मंदिर है उसका अर्थ क्या है, उसका अर्थ है गुफा।
तो यहाँ पर क्या बताया गया है? यहाँ पर बताया गया है कि जो रानी कभी कहाँ पर रहती थी, ऊंचे यानी बहुत ऊंचाई पर, बहुत बड़े महल के अंदर रहती थी, बहुत ऊंचे बड़े महल के अंदर रहती थी, वो अब कहाँ रह रही हैं? ऊंचे घोर यानी बहुत ही घोर घन घने अंधेरे में, मंदिर यानी गुफाओं के अंदर रह रही हैं, क्योंकि जंगल में उनके लिए महल तो है नहीं, तो कहाँ पर रह रही हैं वो? ऊंची और घनी बहुत ही अंधेरी गुफाओं में रह रही हैं। तीन बेर खाती थी वे, तीन बेर खाती हैं। जब वो महल में थी तब वो क्या करती थी? तीन बेर, तीन बेर का अर्थ है यहाँ पर थ्री टाइम्स, तीन बार, थ्री टाइम्स। और यहाँ पर जो तीन बेर हैं वो हैं तीन फल जो हम बेर खाते हैं, बेरिया के बेर, वही वाले बेर। तो बताया जा रहा है कि जब वो महल में थी तब तीन बार खाना खाती थी, लेकिन अब जंगल में है तो कभी-कभी उनको खाने के लिए सामग्री नहीं मिलती, तो क्या करती हैं, केवल तीन फल यानी जो बेर होते हैं वो केवल तीन बेर खाकर ही काम चला रही हैं। ये स्थिति जंगल में आकर हो गई है। आप जानते हो जंगल का रहना तो कठिन है ही। जब अनुप्रास अलंकार पढ़ा था हमने कल, तो उसमें भी जाना था कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिम बारे बयारी। उसी प्रकार का ये प्रसंग है कि पहले जब तीन बार खाना खाती थी, सुबह दोपहर शाम, अब वही रानी केवल तीन बेर खाकर काम चलाना पड़ रहा है। ऐसी स्थिति जंगल में आकर हो गई है। देखिए कंदमूल भोग करें, कंदमूल भोग करें। यहाँ पर जो कंदमूल है उसका अर्थ होता है जायकेदार, जायकेदार, जायकेदार यानी शाही भोजन, महल का शाही भोजन, ऐसे बोलते हैं जायकेदार, कंदमूल। और जो दूसरा कंदमूल है, ये कंदमूल है जंगल में मिलने वाला फल, जिसे बोलते हैं कंदमूल फल, जो जंगल में मिलता है। तो पहले जब महल में थी तब वो शाही भोजन करती थी, यानी जायकेदार भोजन खाती थी, लेकिन अब क्या, अब वो जंगल में मिलने वाले कंदमूल फल खा रही हैं। अब है फिर है बिजन डुलाती थी वे, बिजन डुलाती हैं। यहाँ पर बिजन का मतलब है, देखिए आपने देखा होगा मूवी वगैरह में हम देखते हैं कि जो राजा या रानी होती थी उनके आसपास जो दासियाँ थीं वो क्या करती थी, उनको पंखे से हवा करती थी उनकी, क्योंकि पहले लाइट वाले पंखे तो थी नहीं, या लाइट वाले पंखे हो, कूलर हो, एसी हो, तो क्या होता था, राजा रानी या शाही परिवार के जो सदस्य होते थे उनके लिए दास दासियाँ नियुक्त करते थे। किसके लिए? उनकी हवा करने के लिए, पंखे से हवा करती थी। तो ये वही है, बिजन डुलाती थी, यानी उनके आसपास जो दासियाँ थीं वो हवा करती रहती थीं जब वो महल में थीं। अब क्या है, अब है बिजन डुलाती हैं। यहाँ पर बिजन, बिजन का मतलब है जन कौन होती है? जनता। यदि वी उपसर्ग लग जाए लग जाए तो क्या हो गया? जहाँ पर जनता नहीं है, यानी निर्जन वन में, बिल्कुल निर्जन है, बिजन, यहाँ पर कोई नहीं रहता, वहाँ पर वो घूमती हैं, डुलाती हैं, अर्थात घूमती फिरती रहती हैं, जहाँ पर कोई नहीं रहता, निर्जन वन में घूम रही हैं। जबकि पहले क्या था? पहले तो उनके आसपास पंखे लेकर हवा करती थीं दास दासियाँ। तो ये स्थिति बन गई है। हमें मतलब किससे है? शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति होना चाहिए, अर्थ अलग अलग होना चाहिए। देखिए, शब्द पूरा वाक्य खंड की आवृत्ति हो रही है और अर्थ अलग अलग है, यहाँ पर भी हो रही है, अर्थ अलग अलग है, तो इसलिए कौन सा है? यमक अलंकार है। यमक अलंकार में भी कौन सा है? भागावृत्ति यमक अलंकार है, क्योंकि पूरे एक भाग की आवृत्ति हुई है। और यदि केवल एक शब्द की होती तो पदावृत्ति होता, जो कि यहाँ पर हुई है, एक शब्द की आवृत्ति। चलिए और उदाहरण इसके देखते हैं। देखिए अब है, कबीरा सोई पीर है, जो जाने पर पीर, जो पर पीर न जानई, सो खापिर बेपीर। मैंने क्या बोला कि शब्द या वाक्य खंड की आवृत्ति होना चाहिए, तो हम यहाँ स्पष्ट रूप से देख पा रहे हैं कि पीर जो शब्द है उसकी आवृत्ति हुई है, यानी पीर शब्द तीन बार आया है, अर्थात आवृत्ति है। लेकिन एक कंडीशन और क्या है, वो है कि उसका अर्थ क्या है, अलग होना चाहिए, अर्थ भिन्न भिन्न होना चाहिए। तो देखिए अर्थ भिन्न भिन्न है या नहीं। कबीरा सोई पीर है, यहाँ पर जो पहला पीर है उसका अर्थ है साधु या संत, साधु या संत। जो दूसरा पीर है उसका अर्थ है पीड़ा। तो क्या बोला जा रहा है, कबीरदास जी कह रहे हैं कि वही सच्चा संत या वही सच्चा साधु है जो जाने पर पीर, जो दूसरों की पीड़ा को समझता है, जो दूसरों के दुख को समझता है। ये वाले पीर क्या है? पीड़ा या दुख। तो क्या बोल रहे हैं कबीरदास जी कि वही सच्चा संत है, वही सच्चा साधु है जो दूसरों के पीड़ा या दुख को समझता है। जो पर पीर न जाने, यानी कि जो दूसरों की पीड़ा और दुख को नहीं जानता, नहीं समझता, सो काफिर बेपीर, तो वह कौन? संत नहीं है, वो क्या है? वो काफिर है, वो बेपीर है, यानी संत नहीं है, वो केवल काफिर है, जिसे हम बोलते हैं पाखंडी है, वैसा ही साधु है, पाखंडी है। ठीक है, ये इसमें बोला जा रहा है। हमें किससे मतलब है? हमें मतलब है शब्द की आवृत्ति से। अर्थ भिन्न होना चाहिए, तो शब्द की आवृत्ति भी हुई है और अर्थ भी भिन्न है। पहले पीर का अर्थ तो हो गया साधु या संत से, जबकि दूसरे पीर का अर्थ हो गया पीड़ा या दुख से। तो इसलिए क्या है यहाँ पर?
यमक अलंकार है। ठीक है, अगला देखिए, तेरी वर छीने वर छीने हैं कलन के। यहाँ पर देखिए शब्द की आवृत्ति हो रही है, बर छीने और बर छीने आप आवृत्ति हुई है, लेकिन अर्थ अलग-अलग होना चाहिए तभी वो यमक अलंकार होगा। तो हम जानते हैं अर्थ अलग-अलग है या नहीं। पहली जो बर्छी है उसका अर्थ होता है तलवार या कटारी। ठीक है, तलवार या कटारी कहते हैं ना, जो पहले राजा महाराजा होते थे वो बर्छी धारण करते थे, यानी तलवार कटारी इस प्रकार के जो अस्त्र शस्त्र वो रखते थे उन्हीं को बोलते हैं बर्छी। दूसरा बर छीने, यहाँ पर बर छीने से मतलब है बलहीन करना। बर का अर्थ होता है बल और छीने यानी उससे छीन लेना, हीन कर देना। तो यहाँ पर देखिए अर्थ अलग अलग हो गए। पहले बर, बर छीने का अर्थ क्या हो गया, तलवार या कटारी से। दूसरे बर छीने का अर्थ क्या होता है, बल से हीन कर देना। तो दोनों के अर्थ अलग अलग हैं, शब्द की आवृत्ति है, इसलिए यमक अलंकार है। अब इसको समझिए, यहाँ पर बोला जा रहा है आ, हम सबने सभी ने शिवाजी महाराज के बारे में सुना है। तो शिवाजी महाराज जब लड़ने जाते थे तो उनकी जो तलवार जो कटारी थी वो इतनी तेज चलती थी कि जो उनके शत्रु थे वो उनको देखकर ही कांप उठते थे। तो यहाँ पर वही बात बोली गई है कि उनकी जो तलवार कटारी थी उसने तो कितने ही योद्धाओं, कितने उनके शत्रुओं को बलहीन कर दिया है, खलन के यानी हजारों की संख्या में उनके शत्रुओं के बलहीन कर दिया। अगला देखिए, जितने तुम तारे उतने नहीं गगन में तारे। तारे और तारे शब्द की आवृत्ति हुई है, अर्थ अलग अलग होगा तो यमक अलंकार है। देखिए पहले जो तारे हैं उसका अर्थ है उद्धार करना, क्या उद्धार करना, और दूसरे जो तारे हैं वो वही तारे हैं जो हमें शाम के समय दिखाई देते हैं, स्टार्स, ठीक है, तारामंडल वाले तारे। तो अर्थ अलग अलग हैं, इसलिए कौन सा है, यमक अलंकार है। इसका समझिए, यहाँ पर बोला जा रहा है कि भग जितने तुम तारे, यानी प्रभु से बोल रहे हैं कि जितने लोगों का आपने उद्धार किया है, किसने, ईश्वर ने, उतने नहीं गगन में तारे, उतने तो तारामंडल में तारे भी नहीं हैं जितने लोगों का आपने उद्धार किया है। अगला देखिए, सजना है मुझे सजना के लिए, इसे तो आप समझ ही गए होंगे ये कौन सा वाला सजना है। ये सजना है श्रृंगार करने वाला सजना। और दूसरा जो सजना है वो कौन सा है, वो है प्रियतम वाला सजना। तो यहाँ पर नायिका क्या कह रही है कि मुझे श्रृंगार करना है, किसके लिए करना है, अपने प्रियतम के लिए करना है, अर्थात अपने प्रियतम को दिखाने के लिए श्रृंगार करना है। तो यहाँ पर आप समझ चुके होंगे कि सजना, यहाँ पर सजना और सजना शब्द की आवृत्ति हुई है और अर्थ भी अलग-अलग है। पहले का अर्थ है श्रृंगार करना और दूसरे का अर्थ है प्रियतम वाला सजना।
चलिए अगला है काली घटा का घमंड घटा। यहाँ पर घटा घटा शब्द की आवृत्ति हुई है, अर्थ देखिए अलग अलग है या नहीं। काली घटा, काली घटा से मतलब है काले बादल, जो घनघोर घटा चाहती है, जब बादल आते हैं पानी बरसता है तो हम बोलते हैं ना कि घटा छा गई, तो वही वाली घटा है ये, बादल वाली, ठीक है। कौन सी है? बादलों वाली, जब पानी बरसता है। और दूसरा जो घटा है उसका अर्थ है कम होना। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है? यहाँ पर बताया जा रहा है कि जब घनघोर घटा छा रही थी, एकदम पानी बरसने की स्थिति में था, तब तो बहुत भयंकर स्थिति बन रही थी पानी बरसने की, लेकिन जब पानी बरस चुका होता है तो क्या होता है, धीरे धीरे काली घटा हटने लगती है। तो वही बता रहे हैं कि काली घटा का घमंड घटा, अब पानी बरस गया, अब काली घटा हटने लगी है, अर्थात उस वो क्या है, घट रही है, धीरे धीरे कम हो रही है, उसका घमंड घट रहा है। यहाँ पर हमें मतलब किससे है, शब्द की आवृत्ति हुई है और अर्थ अलग अलग है, ठीक है। चलिए अब अगला देखते हैं। आशा करता हूँ ये वाला आपको समझ में आ गया होगा। हमने एग्जाम्पल जितने भी लिए हैं, कितने एग्जाम्पल हो गए अपने, एक दो तीन चार पाँच और दो, सात एग्जाम्पल यमक अलंकार में हमने पढ़े हैं। इसके अलावा अभी काफ़ी सारे एग्जाम्पल हैं जो मैं किस में लूँगा, जब आपका टेस्ट होगा उसमें वो एग्जाम्पल डाले जाएंगे, जिससे आपको पता तो चलेगा कि केवल जो उदाहरण मैंने दिए थे उन्हीं से समझ में आया है या वास्तव में समझ में परिभाषा से समझ में आया है, जिससे आप दूसरे उदाहरण को देखोगे, सॉल्व करोगे तो आपसे क्वेश्चन बनेंगे। तो हम बहुत सारे एग्जाम्पल किसमें पढ़ेंगे, टेस्ट में पढ़ेंगे।
तो आशा करता हूँ दोस्तों कि यमक अलंकार आपको अच्छे से समझ आया होगा। यदि समझ आया हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको कोई भी वीडियो जब आए तो उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। क्योंकि हम सिर्फ अलंकार ही नहीं बल्कि एक एक टॉपिक के, जो हिंदी का एक एक टॉपिक है, बहुत गहराई से पढ़ने वाले हैं। जैसे आपने देखा अनुप्रास अलंकार को हमने कितनी गहराई से पढ़ा, आज यमक अलंकार को पढ़ा, ऐसे ही आगे श्लेष, वक्रोक्ति सभी अलंकार को बहुत गहराई से हम पढ़ेंगे और इसके अलावा जो भी टॉपिक है उनको भी पढ़ेंगे, ठीक है। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले अलंकार के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।